हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग English को Hindi में ट्रांसलेट करेंगे, तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे, आप बहुत सारे English वर्ड सीखेंगे। So without wasting much time let's get started now. The grasshopper and ant, यानी कि टिड्डा और चींटी। दोस्तों Grasshopper दो वर्ड से बना है। ग्रास का अर्थ होता है घास और हॉप का अर्थ होता है उछलना। तो हॉपर यानी कि उछलने वाला, घास में उछलने वाला, Grasshopper. उम्मीद करता हूं कि अब आप नहीं भूलेंगे। Once upon a time there lived an ant and a grasshopper in a grassy meadow. Once upon a time यानी कि एक बार की बात है। There lived रहते थे, an ant and a grasshopper in a grassy meadow. Meadow का अर्थ होता है चारागाह, ग्रासी यानी कि घास वाला। एक बार की बात है, एक घास वाले मैदान में एक चींटी और एक Grasshopper यानी कि टिड्डा रहते थे। बाय the river, यहां पर बाय का अर्थ हुआ के समीप, के नजदीक, यानी कि एक नदी के पास। जैसे मेरे पास बैठो, सीट बाय मी, तो यहां पर बाय का अर्थ हुआ पास। It was during the hot summer season when the ant was toiling hard by collecting wheat grains from the farmer's field. It was during the hot summer season, गर्मी के मौसम के दौरान जब बहुत गर्मी थी, when the ant was toiling hard, जब चींटी बहुत ही कड़ी मेहनत कर रही थी, was toiling hard यानी कि वर्किंग हार्ड, टोइल का अर्थ होता है मेहनत करना। बाय कलेक्टिंग व्हीट ग्रेन्स यानी कि गेहूं के दानों को कलेक्ट करके, फ्रॉम द फार्मर्स फील्ड किसान के खेत से। The ant would work hard all day long from dawn to dusk collecting the heavy grain well balanced on her back. तो दोस्तों यहां पर है वुड वर्क हार्ड यानी कि चींटी कड़ी मेहनत करती थी, यह पास्ट हैबिट को दिखाता है। ऑल डे लॉन्ग दिन भर, डॉन टू डस्क यानी कि सूरज उगने से लेकर सूरज डूबने तक, आप कह सकते हैं सुबह से शाम। फ्रॉम डॉन टू डस्क काफी इंपॉर्टेंट फ्रेज है, याद रखेंगे। कलेक्टिंग द हेवी ग्रेन, भारी अनाज को जमा करके, कलेक्ट करके। Well balanced on her back, और वो अनाज उसके पीठ पर वेल बैलेंस्ड रहता था, अच्छे से संतुलन बनाए रखती थी अपने पीठ पर, यानी कि वह ग्रेन को, अनाज को, अनाज के दाने को अपने पीठ पर लाद कर ढोती थी। The ant would work hard all day long from dawn to dusk collecting the heavy grain well balanced on her back. She would then put the wheat grain in her larder carefully and rush back to the field to collect another grain. दोस्तों यहाँ पर वुड का अर्थ हुआ यानी कि जाती थी, रखती थी, ढोती थी, इस सेंस में। She would then put the wheat grain in her larder, उसके बाद वह गेहूँ के दाने को अपने लार्डर में केयरफुली रखती थी। लार्डर यानी कि भंडार, अनाज का जो भंडार होता है उसे हम लार्डर कहते हैं। केयरफुली सावधानी पूर्वक, and rush back to the field to collect another grain, और यहाँ पर रश का अर्थ होता है दौड़ कर जाना, बैक यानी कि वापस, वह वापस जाती थी टू कलेक्ट अनदर ग्रेन यानी कि दूसरे अनाज को कलेक्ट करने के लिए। She would scurry back and forth between the field and her larder, often repeating this task the whole day. यानी कि दोस्तों वह खेत और अपने भंडार के बीच आगे पीछे भागती रहती थी। यहाँ पर स्कैरी का अर्थ हुआ भागना, दौड़ना, बैक एंड फोर्थ यानी कि आगे पीछे, वह आगे पीछे चलती थी, भागती थी, between the field and her larder, खेत और अपने भंडार के बीच, often repeating this task the whole day, और पूरे दिन इस टास्क को, इस काम को रिपीट करती थी। ऑफन यानी कि अक्सर। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, there was a grasshopper in the grassy meadow who would spend all his time in singing and dancing. दूसरी तरफ एक टिड्डा रहता था उसी ग्रासी मेडो पर यानी घास वाले मैदान में, who would spend all his time, जो अपने समय को बिताता था, इन सिंगिंग एंड डांसिंग, गाने और नाचने में। He would often scorn at the ant for toiling so hard the entire day in collecting the grains. और वह अक्सर, often, scorn at the ant यानी कि घृणा की नज़रों से चींटी पर देखता था, यानी कि चींटी जो मेहनत करती थी उसके लिए। टोइल का अर्थ होता है मेहनत करना। दी इंटायर डे पूरे दिन, इन कलेक्टिंग द ग्रेन्स अनाज को इकट्ठा करने में। He would often scorn at the ant for toiling so hard the entire day in collecting the grains. He would frequently call the ant to join him in singing, dancing and making merry at the present time. और वह हमेशा फ्रीक्वेंटली यानी कि बार-बार, call the ant to join him in singing, dancing and making merry at the present time. और वह हमेशा चींटी को बुलाता था कि वह ज्वाइन कर ले सिंगिंग और डांसिंग में और हँसी मजाक में, मस्ती में। मेक मेरी यानी कि मजा करना, एट द प्रेजेंट टाइम यानी कि उस समय, वर्तमान समय में। He would frequently call the ant to join him in singing, dancing and making merry at the present time. However, हालांकि, यह आप यह भी मान सकते हैं जो भी हो, however, the ant would ignore him, चींटी उसे इग्नोर करती थी यानी कि अनदेखा करना। And continue with her work, और अपने काम को जारी रखी। However, the ant would ignore him and continue with her work. This would make the grasshopper laugh even louder and he would often ridicule the ant, stating that they have enough food to sustain themselves in summer. और यह चीज़ ग्रासहोपर को हंसा देता था, इवन लाउडर और भी ज़्यादा जोर से, and he would often ridicule, और वह अक्सर चींटी का मजाक बनाया करता था, यानी कि उस पर हंसता था। रिडिक्यूल यानी कि मजाक बनाना।
स्टेटिंग दैट यानी कि बताते हुए, दे हैव इनफ फूड, उसके पास पर्याप्त भोजन है, to sustain themselves in summer, खुद को जिंदा रखने के लिए, सस्टेन करने के लिए। सस्टेन का अर्थ निर्वाह करना भी होता है। This would make the grasshopper laugh even louder and he would often ridicule the ant, stating that they have enough food to sustain themselves in summer. Hearing this, यह सुनकर, the ant said, चींटी ने कहा, that she was saving some, वह बचा रही थी, food for the cold season, यानी कि ठंडी के मौसम के लिए वह कुछ भोजन बचा रही है, चींटी ने कहा। एंड रिकमेंडेड द Grasshopper, और Grasshopper को भी रिकमेंड किया, सिफारिश की, टू फॉलो द सेम, कि वह भी उस चीज को फॉलो करे। The grasshopper didn't pay heed, Grasshopper ने ध्यान नहीं दिया। पे हीड यानी कि ध्यान देना, और यहाँ पर डिडंट यानी कि सिंपल पास्ट tense, ध्यान नहीं दिया। Didn't pay heed to her words, उनकी बातों पर, उनकी शब्दों पर। And continued singing and dancing merrily, और हंसी खुशी से वह नाचता रहा, डांस करता रहा। Soon summer faded to autumn and autumn to winter. इसे पढ़ते हैं ऑटम, यहाँ पर एन साइलेंट है, यानी कि जल्द ही गर्मी का मौसम ऑटम के मौसम में बदल गया, यानी कि पतझड़ के मौसम में, और ऑटम विंटर में बदल गया और पतझड़ का मौसम ठंडी के मौसम में बदल गया। फेड का मतलब होता है एक तरह से मुरझाना या किसी चीज में कन्वर्ट हो जाना। It became freezing cold outside, बाहर बहुत ही ज़बरदस्त ठंड थी, यानी कि फ्रीजिंग कोल्ड, जमा देने वाली ठंडी। ड्यू टू स्नोफॉल, बर्फबारी की वजह से, स्नोफॉल बर्फबारी, इसी तरह रेनफॉल भी होता है। And the sun was barely visible, और सूरज मुश्किल से विजिबल था, यानी दिखाई पड़ता था, बेयरली यानी बहुत ही थोड़ा थोड़ा, मुश्किल से। And the nights were long and dark, और रातें लंबी होती थी और अंधेरा होता था। आउट ऑफ कोल्ड यानी कि ठंड से, यहाँ पर आउट ऑफ का मतलब हुआ से, जैसे ईर्ष्या से, आउट ऑफ जेलसी, उसी तरह आउट ऑफ कोल्ड, ठंड से, the grasshopper lost his interest in singing and making merry, यानी कि टिड्डा अपना इंटरेस्ट खो दिया, जो कि उसका इंटरेस्ट था in singing and making merry, गाने और मस्ती करने में। He was cold and hungry, उसे ठंड लग गई थी और उसे भूख भी लगी थी। And had no place to take shelter, और उनके पास कोई जगह नहीं था रहने के लिए, आश्रय लेने के लिए। टेक शेल्टर, आश्रय लेना। फ्रॉम द स्नो आउटसाइड, बाहर बर्फ से बचने के लिए। ही वंडर्ड, उसे आश्चर्य हुआ, हाउ टू सेव हिमसेल्फ, खुद को कैसे बचाया जाए, फ्रॉम दिस टफ सिचुएशन, इस मुश्किल स्थिति से। Suddenly he remembered about the ant, और अचानक उसने चींटी को याद किया, एंड विजिटेड, विजिटेड हर, यानी कि उससे मिला, फॉर सम फूड, भोजन के लिए, एंड शेल्टर, आश्रय के लिए। He went to her place and knocked at her door, वह उसके जगह पर गया और दरवाज़ा खटखटाया, नॉक यानी कि खटखटाना। फॉर हेल्प, मदद के लिए। When she open the door, जब वह दरवाज़ा खोली, the grasshopper offer to sing for her in return for some food and shelter. Grasshopper ने ऑफर किया कि वह उसके लिए गाएगा, बदले में, इन रिटर्न, कुछ भोजन और आश्रय के लिए, यानी कि वह रहने और खाने देगी तो वह उसे गाना सुनाएगा। टू दिस, इस पर, ये काफी इंपॉर्टेंट फ्रेज है, याद रखेंगे, इस पर, to this the ant replied, चींटी ने उत्तर दिया, that she had toiled hard in summer, वह गर्मी के दिनों में या गर्मी के मौसम में बहुत ही ज़्यादा मेहनत की थी, टू सेव इनफ फूड, पर्याप्त भोजन बचाने के लिए, जमा करने के लिए। And the grasshopper had mocked her, और ग्रास हॉपर ने उसका मजाक उड़ाया। मॉक यानी कि मजाक उड़ाना। और इससे पहले भी हम लोगों ने एक वर्ड सीखा था, रिडिक्यूल, यानी कि हंसी उड़ाना, मजाक उड़ाना। देन यानी कि उस समय, उस समय ग्रास हॉपर ने उसका मजाक उड़ाया। शी जेंटली आस्क्ड हिम, वह आराम से, जेंटली उससे बोली, टू सिंग समवेयर एल्स, कहीं दूसरी जगह जाकर वह गाए। समवेयर एल्स यानी कि कहीं और।
And earn his food and shelter, और भोजन और रहने की जगह कमा कर दिखाए। इट इज देन, तब जाकर, द Grasshopper रियलाइज्ड, टिड्डा को महसूस हुआ, that he should have saved up enough for the winter instead of wasting his time being lazy during summer in singing and dancing around. तब जाकर टिड्डा को महसूस हुआ कि उसे इनफ फूड बचाना चाहिए था, जैसे मुझे जाना चाहिए था। आई शुड हैव गोन, यानी कि should have plus verb three, चाहिए था के सेंस में यूज होता है। इंस्टीड ऑफ की बजाय, यानी कि समय गंवाने और आलसीपन दिखाने की बजाय। It is then the grasshopper realised that he should have saved up enough for the winter, यानी कि उसे ठंडी के मौसम के लिए बहुत ज़्यादा बचत करनी थी। Instead of wasting his time being lazy during summer in singing and dancing around, गर्मी के मौसम में समय गंवाने और आलसीपन दिखाने, डांसिंग और सिंगिंग करने की बजाय कुछ भोजन बचाकर रखना चाहिए था। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.